Hello friends, welcome back to my channel. आज मैं गुलदावदी के बारे में कुछ ऐसी बातें आपसे शेयर करूँगी जिनके बारे में शायद ही आपको जानकारी हो। वैसे तो गुलदावदी का सीज़न आ गया है और सभी को सर्दियों में गुलदावदी के पौधे लगाना बहुत पसंद होगा। लास्ट में मैं आपसे ये भी शेयर करूँगी कि आप गुलदावदी के पौधे दस रुपये में कहाँ से ख़रीद सकते हैं। जी हाँ दोस्तों, दस रुपये में गुलदावदी के पौधे मिलते हैं। मैं बताऊंगी कि आप कौन सी नर्सरी से दस रुपये के गुलदावदी के पौधे ले सकते हैं और अपने गार्डन को ज़्यादा से ज़्यादा फूलों से भर सकते हैं। इसके अलावा इस पौधे पे कौन सी खाद कब तक यूज़ करनी चाहिए और फ्रेंड्स अगर आपसे कटिंग नहीं चलती है तो उसका तरीका भी मैं बताऊंगी कि कटिंग को कैसे लगाना चाहिए और आप एक पौधे से हज़ारों पौधे कैसे तैयार कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स इस वीडियो में बने रहिएगा। दस तरह की टिप्स मैं आपको आज बताऊंगी जो गुलदावदी के लिए बहुत ही ज़्यादा फ़ायदेमंद होने वाली है। अगर वीडियो पसंद आए तो लाइक ज़रूर करिएगा। फ्रेंड्स गुलदावदी को chrysanthemum के नाम से भी जाना जाता है। यह सर्दियों में खिलने वाला बहुत ही खूबसूरत प्लांट है। इसे परमानेंट की तरह भी यूज़ किया जाता है। आप अगर इसे एक बार नर्सरी से ले आते हैं तो ये सालों साल आपको फूल देता रहता है, क्योंकि ये परमानेंट प्लांट है। गर्मियों में फूल नहीं देता है, सर्दी में तीन महीने लगातार इसमें बंच में फ्लावरिंग होती है। नर्सरी में आपको दो तरह की गुलदावदी देखने को मिलेगी। एक बड़े फूलों वाली गुलदावदी मिलेगी और एक बटन गुलदावदी होती है जिसमें छोटे-छोटे फूल आते हैं, लेकिन दोनों ही प्लांट की केयर एक तरह से ही की जाती है। तो सबसे पहला पॉइंट ये है कि इसकी कटिंग कब लगाना चाहिए। जुलाई से अगस्त के बीच में आप इसकी कटिंग लगा सकते हैं। गुलदावदी के पौधे आप दो तरह से तैयार कर सकते हैं। नंबर वन तो आप पहले कटिंग ले लीजिए। कटिंग भी आपको नॉड एरिया वाली लेनी है। देखिएगा छोटी सी गांठ जब होती है वहाँ से आपको कट करना है। कट करने के बाद आपको इसकी सारी लीफ हटा लेनी है। जितना हिस्सा आप मिट्टी में रखेंगे उतनी ही आपको लीफ हटानी है। उसके बाद आप इसे रेतीली मिट्टी में लगा दीजिए, बहुत ही जल्दी चल जाती है। और फ्रेंड्स इस बात का ध्यान रखिएगा कि आप जिस भी गमले में कटिंग लगा रहे हैं उसमें एक से ज़्यादा कटिंग को लगाना चाहिए। इससे होता क्या है, अगर आपकी एक कटिंग नहीं चलती है तो दूसरी कटिंग से आपका पौधा तैयार हो जाएगा। और फ्रेंड्स गुलदावदी के पौधे तैयार करने का दूसरा तरीका यह होता है कि आप अपने प्लांट में देखिएगा, इनके बेबी प्लांट निकले होते हैं, उनको आप जड़ सहित निकाल कर और भी पौधे तैयार कर सकते हैं। ये देखिए मैंने इसे रूट सहित निकाल लिया है, लेकिन इसमें एक प्लांट नहीं है, लगभग तीन से चार प्लांट हैं। देखते हैं कितने प्लांट निकलते हैं। ये देखिए एक प्लांट तो ये निकल आया, इससे एक पौधा तैयार हो जाएगा।
दूसरा प्लांट ये निकला है और ये तीसरा प्लांट, तीन प्लांट लगभग निकल आए हैं। तो इससे मेरे तीन गमलों के लिए प्लांट तैयार हो गए हैं। तो अगर आपको कटिंग चलानी नहीं आती है तो इस तरह से इनके बेबी प्लांट को निकाल कर गमले में शिफ्ट कर सकते हैं और बहुत ही आसानी से इसे चला सकते हैं। इसमें फ्रेंड्स थोड़ा सा पानी डालकर एक दो दिन छाँव में रखने के बाद आप इसे डायरेक्ट धूप में रख सकते हैं। टिप्स नंबर टू, गुलदाउदी के पौधे को घना बनाने के लिए जब आपका पौधा चार से पाँच इंच का हो जाए तो उसकी प्रूनिंग करना शुरू कर दें। टिप्स नंबर थ्री, गुलदाउदी के पौधे में नवंबर में कलियाँ बनने लगती हैं तो आप अक्टूबर के लास्ट में इसमें प्रूनिंग करना बंद कर दें। और फ्रेंड्स नीचे से आप सिर्फ इसकी लीफ हटाते रहें तो ये ऊपर की ओर बढ़ता जाएगा और ऊपर से घना होता जाएगा। जब ये ऊपर से घना होगा तो इसमें फूल ही फूल आपको नज़र आएँगे। मेरी नेक्स्ट टिप्स ये है, गुलदाउदी में एक बार फूल लेने के बाद दोबारा फूल लेने के लिए जो महीनों भर फूल खिले रहते हैं लेकिन उसमें से कुछ फ्लावर सूख जाते हैं, उनको आपको समय-समय पर हटा देना है। वो डेड फ्लावर हो जाते हैं, वो बने रहते हैं तो पौधे की एनर्जी खींचते हैं। इसके लिए आपको टाइम टू टाइम उनके डेड फ्लावर हटाने होंगे। और डेड फ्लावर ऐसे ही नहीं हटाना है, डेड फ्लावर को आपको कैंची से ब्रांच सहित अलग करना होगा। वहाँ से न्यू ब्रांच आएगी तब उसमें भी कलियाँ आने लगेंगी जिससे नया फूल आएगा। और फ्रेंड्स नेक्स्ट टिप्स ये है कि गुलदाउदी में कीड़े बहुत जल्दी लगते हैं तो महीने में एक बार इस पे नीम ऑयल का स्प्रे ज़रूर करें। और फ्रेंड्स मेरा अगला पॉइंट ये है कि इसमें खाद कौन सी देनी चाहिए। गुलदाउदी के पौधे के लिए सबसे अच्छी खाद सरसों की खली होती है। इसका एक टुकड़ा ही इसके लिए वरदान होता है। इसके एक टुकड़े को आप एक लीटर पानी में रात भर भिगा कर रख दें और फिर उसे लगभग पाँच लीटर पानी में अच्छे से मिक्स कर लें। ये सभी पौधों में आप यूज़ कर सकते हैं, जितने भी सर्दी वाले पौधे होते हैं उसमें इसका इस्तेमाल करिए, देखिएगा कितना अच्छा असर दिखाई देगा। सरसों की खली का उपयोग आप महीने में एक बार कर सकते हैं, लेकिन जो भी आपने कटिंग तुरंत लगाई है उसमें आपको नहीं डालना है। जब आपका पौधा लगभग चार से पाँच इंच का हो जाए तब आप इसमें सरसों की खली का उपयोग करिएगा। और फ्रेंड्स अगर आपके पास सरसों की खली नहीं है तो आप केले और प्याज के छिलके ले लीजिए, उन्हें रात भर भिगो कर रख दीजिए, उसे हफ्ते में एक बार अपने गुलदाउदी के पौधे में यूज़ करिए, अलग ही असर देखने को मिलेगा। और फ्रेंड्स आप भी इस तरह से अपने प्लांट को बनाना चाहते हैं तो इसके लिए आपको एक राउंड से बास्केट लेनी होगी। मेरी इस बास्केट में काफ़ी सारे होल थे तो मैंने यहाँ पर पन्नी का इस्तेमाल किया है।
अगर फ्रेंड्स आप कटिंग लगा रहे हैं तो कटिंग लगाते समय मिट्टी में कभी भी खाद का इस्तेमाल नहीं करना चाहिए। मैंने यहाँ पर खाद का इस्तेमाल नहीं किया है क्योंकि मैं अभी इसमें कटिंग लगाऊँगी तो खाद मैं ऊपर से ही दूँगी। कटिंग लगाने के लिए मैंने 50 percent garden soil, 20 percent sand और 30 परसेंट कोकोपीट का इस्तेमाल किया है। कटिंग लगाने से पहले मैं इसे थोड़ा सा गीला कर रही हूँ। इसकी वजह से होता क्या है कि आप कटिंग लगाएँगे तो आसानी से उसकी ब्रांच अंदर चली जाएगी। फ्रेंड्स, इसमें मैंने पॉलीथीन का इस्तेमाल किया था तो मैं इसमें थोड़े से छेद कर ले रही हूँ जिससे इससे पानी आराम से निकल जाए। फ्रेंड्स, गुलदाउदी के पौधे को पानी कम ज़रूरत होती है और धूप की ज़्यादा आवश्यकता होती है, तो आप अपने पौधे को जब भी लगाएँ तो इसमें वेल ड्रेन सॉइल का इस्तेमाल करें। और फ्रेंड्स, अगर आपकी कटिंग नहीं चलती है तो इसके लिए आप रूट हार्मोन्स का उपयोग कर सकते हैं। ये बहुत ही सस्ता मिल जाता है, आप इसे नर्सरी से परचेज़ कर लीजिए। इसके बाद थोड़ा सा ही इसमें डिप करने से इसकी कटिंग बहुत जल्दी चलती है। किसी भी तरह की कटिंग आप लगा सकते हैं। ये रूट हार्मोन्स बहुत ज़्यादा उपयोगी होता है। और फ्रेंड्स, इसे राउंड शेप बनाने के लिए बहुत ही ज़्यादा कटिंग की ज़रूरत पड़ेगी, तो मैं जितनी भी प्रूनिंग करती जा रही हूँ उनकी ही कटिंग का इस्तेमाल करके इसको राउंड शेप में बनाऊँगी और उसके बाद भी इसकी प्रूनिंग करती रहूँगी। जब अक्टूबर लास्ट हो जाएगा तब इसकी प्रूनिंग करना बंद कर दूँगी, क्योंकि इसमें नवंबर के महीने में कलियाँ बनने लगती हैं। साथ ही साथ फ्रेंड्स, मैं आपको पॉइंट भी बताती जा रही हूँ कि जब भी आप अपने पौधे की प्रूनिंग करें तो आप अपने पौधे को खाद ज़रूर दें, इससे पौधे में न्यू ग्रोथ आने में आसानी होती है। और राउंड शेप बनाने के लिए फ्रेंड्स आपको बहुत ज़्यादा कटिंग लगानी होगी, तभी आपका पौधा राउंड शेप बन के तैयार होगा। और फ्रेंड्स, इनकी पत्तियों को कभी भी फेंकना नहीं चाहिए। मैं लास्ट में बताऊंगी कि इनकी पत्तियों का इस्तेमाल आप कैसे कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स, बस इस तरह से आपको इसके प्लांट की कटिंग लगा देनी है। ये जब बड़े होते जाएंगे, इनको बराबर से रखने के लिए इनकी बस प्रूनिंग करना है और ये राउंड शेप में बदल जाएंगे। और फ्रेंड्स, नेक्स्ट टिप्स ये है कि जब गुलदाउदी में फुल ब्लूमिंग होने लगे तो उसमें आपको खाद देना बिल्कुल बंद कर देना चाहिए। गुलदाउदी के पौधे में कीड़े बहुत ज़्यादा लगते हैं, इसके लिए आप नीम ऑयल का उपयोग कर सकते हैं, नहीं तो होम पेस्टिसाइड का उपयोग कर सकते हैं। और फ्रेंड्स, नेक्स्ट टिप्स ये है, जब भी आपका पौधा इस तरह से मुरझाने लगे तो आप इसमें पानी देना बंद कर दें और एक लीटर पानी में एक चम्मच इप्सम सॉल्ट घोल कर इसमें शाम के वक्त दें। इससे आपका मुरझाया हुआ पौधा ठीक हो जाएगा। इसके बाद आपको पानी तब देना है जब इसकी ऊपरी लेयर बिल्कुल ही ड्राई हो, बिल्कुल लगे कि आपका पौधे में अब पानी की ज़रूरत है, तब आप इसको पानी दें। और फ्रेंड्स, जैसा कि मैंने बोला था कि इनकी पत्तियों का भी आप इस्तेमाल कर सकते हैं। इसके लिए आप एक लेयर मिट्टी की बिछा लीजिए, उसके बाद इसकी पत्तियों को डाल दें, उसके ऊपर से फिर से मिट्टी डाल दें तो ये खाद के रूप में बहुत ही जल्दी कन्वर्ट हो जाती हैं और आपके पौधे को अलग से पोषण देती हैं। और फ्रेंड्स, अगर आपकी गुलदाउदी में कलियाँ आने के बाद वह सूखने लगता है तो उसमें फंगस का अटैक हो जाता है। आप इसके लिए साफ फंगिसाइड का उपयोग कर सकते हैं। और फ्रेंड्स, कटिंग लगाने के लिए हमेशा ऊपर की ब्रांच लें। एक बार कटिंग लगाने के बाद दोबारा ग्रोथ आने पर इससे नई कटिंग तैयार करें। और फ्रेंड्स, जैसा कि मैंने बताया था कि आप दस रुपए के गुलदाउदी का पौधा कहाँ से ख़रीद सकते हैं, तो कानपुर नर्सरी में आप आएंगे, किसी भी नर्सरी से आप दस रुपए का प्लांट खरीद सकते हैं। ये देखिए, मैंने भी छः प्लांट लिए हैं, बाकी गेंदे के प्लांट लिए हैं। ये बीस बीस रुपए के गेंदे के प्लांट हैं। वैसे तो मैं ज़्यादातर कानपुर की सभी नर्सरी में जा चुकी हूँ। मैंने दस रुपए का ही गुलदाउदी का पौधा ख़रीदा है। और जिन पौधों में कलियाँ आ जाती हैं, फूल काफ़ी सारे खिल रहे होते हैं, जो गमलों में लगे होते हैं वो थोड़े महंगे मिलते हैं। जो इस तरह से मिट्टी में लगे होते हैं वो आपको दस रुपए के किसी भी कानपुर नर्सरी में चले जाइए, वहाँ पर आपको मिल जाएंगे। तो फ्रेंड्स, कैसी लगी ये जानकारी हमें कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। वीडियो अगर पसंद आया हो तो उसे लाइक ज़रूर करिएगा और चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। अभी के लिए इतना ही, मिलते हैं अपने नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.